हेलो फ्रेंट्स मेरे विराठोर स्वागत करता हूं आपका अमारे सीडियो चैनल पर तो फ्रेंट्स आज की अपडेट न्यूज यह है कि आज हम आपको यह बताने वाले हैं कि जो भारत में यानि पूरे आल इंडिया में 2000 के नोट बंद होने वाले हैं वो भी ATM मशीनों में यानि कि अब आप ATM मशीन से 2000 का नोट प्राप्त नहीं कर सकते तो इनको ATM में क्यों नहीं डाला जा रहा है क्या कारण इसके बंद करने का और इन नोटों को क्यों बैंक से क्यों प्राप्त कर पाएंगे तो यह सारी जानकारिया हम आज की वीडियो में आपको बताने वाले ह स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स हुआ है कि 17 फरवर को दिल्ली में परिपत्र जारी किया गया जिसके अंतरगत 2000 के नोट आप ATM मशीन में नहीं मिल पाएंगे कारण यह है कि 2000 के नोट की जो शमता उसे अधिक मानी गई और इसे जब ग्रहाक के पास यह नोट जाता है तो उसे मार्केट या केसी भी अन्य दुकानों पर उसे यूज करने में काफी समस्या का सामना करना हो जाता है क्योंकि एक दम से अकर 2000 का नोट आप केसी को देंगे और मानली आप से 100 रुपय का कोई समान खरी जाता है से 2000 के नोट ना निकले 17 फरवरी को परिपत्र जारी किया गया जिसके अंतरगर 2000 के नोट में मिलना बंद हो जाएंगे तारीक में बता दूं आपको 2000 के नोट नहीं मिल पाएंगे वो भी एक मार्च से अगर आप बेंक में जाते तो वहां पर इनका चलन चालू रहेगा और बात यह बता दे कि अगर 2000 का नोट से नहीं निकलेगा तो फिर नोटों की कमिया जाएगे तो उसके लिए अगला उपाय उन्होंने यह निकाला उसकी जगह पर आपको 200 रुपे के नोट अधिक से अधिक प्राप्त कर सकेंगे एक से और 500 के नोट की भी संख्या बढ़ा द तारीक से 2000 के नोट नहीं मिल पाएंगे तो आप मेरे पास जो न्यूज देख रहे हैं इसे आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं सभी जगह यह आदेश जारी कर दिये गए और बहुत ही जल्द इस पर काम करना स्टार्ट कर दिये इसे तो आज 25 तारीक है वह 5 दिन और आपको 500 200 और 100 के नोट ही मिल पाएंगे तो कुछ ऐसा अपडेट था जो कि आपको बता देना मैंने जरूरी समझा तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है तो वीडियो का सिलसिला आगे चलता ही रहेगा फिलार आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो मे बाइ